First of all good evening to all of you. आज हम वैदिक गणित के तीसरे सूत्र गुना की बात करेंगे। मतलब Multiply को कैसे आसान तरीके से करना है। अगर सिंपल तरीके से करते हो टाइम लगता है, लेकिन वैदिक मैथ से टाइम बचेगा और आसानी से आप सॉल्व भी कर पाएंगे Multiply के सम। तो इसका छोटा सा एक फॉर्मूला है, सीधा, ये देखिए, सीधा, तिरछा एंड सीधा। अब ये हैरान होंगे आपकी ये कैसा फॉर्मूला है। अब हम आपको इसको अप्लाई करके बताएंगे। सपोज कीजिए हमें इन दोनों टर्म्स को Multiply करना हो, 42 इंटू 34 को हमें Multiply करना हो। अब अगर हम सिंपल तरीके से करेंगे तो ये बहुत टाइम लेगा, परंतु अगर हमें वैदिक गणित के इस छोटे से फॉर्मूले से करेंगे तो ये बहुत कम समय में हम सॉल्व कर पाएंगे। सबसे पहले हम बताएंगे कि ये फॉर्मूले को इस समय हमें कैसे अप्लाई करना है, या किसी भी Multiply के समय हमें कैसे अप्लाई करना है। देखिए ये सिर्फ दो टर्म्स के लिए है अभी ये फॉर्मूला, तीसरी टर्म के लिए हम कल एक नई डालेंगे वीडियो। अब ये दो टर्म्स के Multiply हो तो उसके लिए फार्मूला अप्लाई होता है। देखिए फॉर्मूला क्या है, सीधा तिरछा सीधा। अब हमें शुरू करना है पीछे से। <clears throat> पहले क्या है, सीधा। सीधे का मतलब यहां पर है सीधा ऐसे, सीधा ये, ये देखिए टू इंटू फोर सीधा रहे, सीधा ये टू इंटू फोर कि Multiply का समय तो इंटू होगा, टू इंटू फोर कितना हमारे पास आया एट। ठीक है, दूसरा हमें हमारा फर्स्ट स्टेप खत्म हो गया। दूसरा स्टेप क्या है, क्रॉस। अब क्रॉस कैसे करना है, क्रॉस ऐसे ही देखिए, ऐसे, ये ऐसे, मतलब ऐसे क्रॉस Multiply करनी है आपस में। अब फोर इंटू फोर है एक, ये बनेगा सिक्सटीन। एक हमारे पास थ्री इंटू टू है, ये बनेगा हमारे पास सिक्स। ये दो दोनों नंबर्स आएंगे क्रॉस Multiply करके, इसको हम ऐड कर लेंगे, जमा कर लेंगे, ये हमारे पास बन गया बाईस। जो भी इसका पिछला नंबर होगा, जैसे यहाँ पर ट्वेंटी टू ऐड दो है तो दो यहाँ लिखना है हमें, और साथ में जो अगला नंबर हो वो कैरी बन जाएगा, दो कैरी आ गया इसका। फिर से रिपीट करता हूँ स्टेप। सबसे पहले हमने लास्ट टर्म फर्स्ट स्टेप ये स्टेप पकड़ा सीधा, सीधे ऐसे दोनों को टू इंटू फोर किया, एट आया। दूसरा स्टेप था क्रॉस, क्रॉस ऐसे Multiply करते हैं, ये देखिए क्रॉस ऐसे Multiply होगा, four into four sixteen, three into two six. दोनों टर्म्स को आपस में हमें ऐड करेंगे, ट्वेंटी टू आया। जो पीछे टर्म होगी वो यहाँ लिख देना है, जो आगे आएगी वो हमारा <clears throat> हासिल हासिल हो जाएगा, मतलब कैरी हो जाएगा। अब लास्ट स्टेप क्या है, अब फिर सीधा है, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, फिर सीधा आया। पहले हमने लास्ट टर्म का सीधा किया था, अब फर्स्ट टर्म का सीधा ये ऐसे। फर्स्ट टर्म क्या है, फोर इंटू थ्री, ये सीधा ऐसे करना है, करना Multiply है, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व। अब कैरी टू है हमारे पास, तो ट्वेल्व आया था सीधा Multiply करके ट्वेल्व प्लस टू, कैरी इसमें प्लस कर देंगे तो फोर्टीन, तो one four two eight is the answer. ये था गुना, दो रकमों के गुना।